हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 का गणित का Chapter 8 करने वाले हैं, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके आने वाले weekly test के लिए भी और बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए भी। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, शुरू से लेके अंत तक बने रहना है। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। साथ ही साथ आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो। चलिए शुरू करते हैं और सभी सवाल इंपॉर्टेंट होंगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए सबसे पहले सवाल को हम लोग डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो का। आज का ये हम लोग सेट 1 करने वाले हैं, इसके बाद सेट 2, सेट 3, सेट 4, सेट 5, सेट 6, ज़्यादा तक हम कोशिश करेंगे कि आप लोग को सेट 10 यानी कि 10 सेट तक देंगे इस Chapter 8 में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल हम लोग लिए है साइन 18 का, अगर आपको 18 बटा कॉस 72, ठीक है, इस तरह से देता है वैल्यू निकालने के लिए। ठीक है, उसके बाद आपको ऑप्शंस रहेगा 1 2 3 4 5, इसका आंसर क्या आने वाला है आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। इस तरह के सवाल को बनाने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको ऊपर वाले को या तो नीचे वाले में चेंज करना होगा या तो नीचे वाले को ऊपर वाले में चेंज करना होगा। तो हम क्या करते हैं, देखिए हम साइन 18 को क्या लिख सकते हैं, हम साइन 18 को साइन 90 डिग्री माइनस 72 डिग्री लिख सकते हैं कि नहीं, क्योंकि अगर आप 90 में से 72 को घटा दोगे तो आपका 18 आ जाएगा, तो साइन 18 हो जाएगा। या तो आप साइन 18 लिखो या तो आप साइन 90 माइनस 72 लिखो, बात एक ही है। यानी साइन 18 को हम ऐसा लिख सकते हैं और नीचे में आपका पहले से कितना है कॉस 72 डिग्री। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर एक फॉर्मूला आपका होता है साइन 90 माइनस थीटा। ठीक है, तो साइन 90 माइनस थीटा, थीटा का मतलब होता है कोण, यानी कि साइन 90 माइनस कोण कॉस कोण होता है, यानी कॉस थीटा होता है। तो आप यहाँ पे डायरेक्ट इसको आप चेंज कर सकते हो किसमें, पता है, अब ये चेंज हो जाएगा कॉस थीटा में, यानी थीटा की जगह पे कितना है 72, और नीचे भी आपका पहले से कितना है कॉस 72, ये भी 72 ये भी 72, तो दोनों कट जाने के बाद कितना आ जाएगा आंसर 1, और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए दूसरा सवाल लेते हैं। इसी प्रकार का एक और सवाल हम लोग करेंगे, उसके बाद सवाल को चेंज करेंगे। अब देखिए जैसे कि आपको टेन 26 डिग्री है और नीचे कितना है कॉट 64 डिग्री है, तो अब हम क्या करेंगे, इस टेन को चेंज करेंगे कॉट में। तो हम लिख सकते हैं सबसे पहले टेन 90 डिग्री माइनस 64 डिग्री, ठीक है, और बटा में क्या है आपका पहले से कॉट 64 डिग्री। अब 90 में से 64 आप घटाओगे तो आपका कितना आ जाएगा 26 आ जाएगा। या तो टेन 26 लिखिए या टेन 90 माइनस 64 लिखिए, आपका 26 ही आएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखो टेन 90 माइनस थीटा कितना होता है कॉट थीटा, थीटा की जगह पे कितना है 64, तो आप लिखोगे 64 डिग्री, और नीचे कॉट 64 आपका पहले से है, तो ये कट के कितना आ गया आंसर 1 आ गया। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा cos 48 degree minus sine 42 degree, यानी आपको कॉस 48 डिग्री में साइन 42 डिग्री को घटाने के लिए आपको कहा जाएगा। एक सवाल आपने बटा वाला देख लिया, अब हम देखेंगे घटाने वाले सवाल को कैसे बनाते हैं। अब देखिए यहाँ पे साइन 48 है, यहाँ पे कॉस 48 है, यहाँ पे साइन 42 है। हम क्या कर सकते हैं, हम इसको चेंज करेंगे, ठीक है। हम इसके बदले लिख सकते हैं कॉस 90, ठीक है, कॉस 90 डिग्री माइनस 42 डिग्री बराबर हम बराबर नहीं, फिर ये माइनस है यहाँ पर साइन 42 डिग्री, ठीक है, साइन 42 डिग्री। तो कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो साइन, इसको साइन में बदल देंगे, साइन थीटा, थीटा की जगह पे क्या है 42 डिग्री, और यहाँ पे साइन 42 डिग्री पहले से भी है, ठीक है। तो साइन 42 में साइन 42 चला जाएगा, क्या हो जाएगा, जीरो बचेगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। इसको एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं हम। कॉस 48 था और साइन माइनस साइन 42 था। हम कॉस 48 को क्या लिख सकते हैं, कॉस 90 माइनस 42 लिख सकते हैं, क्योंकि 90 में से जब आप 42 घटाओगे तो कितना आ जाएगा, 48 आ जाएगा, ठीक है। यानी 90 में से जब आप 42 घटाओगे तो 48 आ जाएगा, यानी इसी को हमने चेंज करके इसमें लिखा। लेकिन कॉस 90 माइनस थीटा होता है, साइन साइन थीटा होता है, तो साइन लिखेंगे और थीटा की जगह पे क्या है 42, तो आप 42 लिखोगे। और यहाँ पे पहले से सवाल में था साइन 42, तो साइन 42 में साइन 42 घट जाएगा तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, और यही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। चलिए अगला सवाल को देखिए ध्यान से। अगला सवाल है हमारा cosec thirty one minus sec fifty nine, ठीक है, ये है, इसको सॉल्व करना है। तो देखिए हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे कॉसेक, ठीक है, कॉसेक में 90 में से हम घटाएंगे किसको, 59 को, ठीक है। कॉसेक में 90 में से 59 घटाएंगे तो 31 आ जाएगा, तो हम लोग लिख सकते हैं इसको इस तरह से। और यहाँ पे आपका जो है sec nine, sec fifty nine degree ये पहले से सवाल में है, यानी इसके बदले हम इसको लिखे हैं, कॉस 31 लिखो या 90 में से 59 घटा के लिखो, बात एक ही है, आपका आने कितने वाला है, 31 ही आएगा, ठीक है। तो अब हम लोग लिखते हैं कॉस 90 माइनस थीटा होता है आपका सेक थीटा, या थीटा की जगह पे कितना है 59, और यहाँ पे हो जाएगा सेक 59। तो सेक 59 में सेक 59 घटेगा तो कितना आ जाएगा आंसर, जीरो आ जाएगा, और यही आपका क्या हो गया यहाँ पर आंसर हो गया। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, क्योंकि आगे लगातार वीडियोस आने वाली है, तो मोटिवेशन के लिए आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, एक प्यारा सा कमेंट भी कर सकते हो कि आपको कैसा लगा आज का ये वीडियो, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल जो है हमारा सब्जेक्टिव टाइप का सवाल है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है फाइनल एग्जाम के लिए भी और आपके weekly test के लिए भी और आपके बेसिक नॉलेज के लिए भी। ये सवाल ऐसा है कि इसमें आप लोग बहुत कुछ सीखने वाले हैं, तो इस सवाल में बनाने में मैं, मैं काफ़ी समय लूँगा, आप लोग को समझाने में काफ़ी देर लगेगा समझाने में, लेकिन यदि आपने एक बार समझ लिया तो आप इसको पाँच मिनट में बना सकते हो। तो चलिए क्या, क्या है ये सवाल पूरे डिटेल में जानेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपको जैसे कि कह रहा है कि यदि टेन ए बराबर चार बटा तीन हो तो कोण ए के अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात करना है, यानी टोटल जितने भी अनुपात होते हैं जैसे sine theta, cos theta, sec theta, cosec, cot, समझे ना, सभी को निकालना है, ठीक है। छः गो होता है, छः निकालना पड़ेगा आपको। तो कैसे निकलेगा, तो चलिए इसको हम लोग ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले एक शॉर्टकट फॉर्मूला आप लोग याद रखोगे। सबसे पहले सीक्वेंस आपको बता देते हैं। सीक्वेंस क्या होता है, मैं बिल्कुल जीरो से बता रहा हूँ, ठीक है, बिल्कुल आप लोग इरिटेड मत होना, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनको कुछ भी नहीं आता है और टीचर्स जो होते हैं डायरेक्ट हाई लेवल से शुरू करते हैं और उनको मजबूरी में जो है रट्टाफिकेशन करना पड़ता है। और मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोगों को रट्टाफिकेशन करना पड़े, ठीक है। तो मेरे जितने भी अगर पुराने स्टूडेंट होंगे तो उनको तो पता ही होगा, क्योंकि मैंने कई बार इसको पढ़ा दिया है, लेकिन जो न्यू स्टूडेंट है प्लीज़ उसको ध्यान से समझिएगा, और जो पुराने भी है एक बार ध्यान से समझ लीजिएगा। देखिए, एक होता है साइन, ठीक है, फिर होता है cos, sine cos tan, cosec sec cot, ये आपका सीक्वेंस है और आपको इसी सीक्वेंस में याद करना है। जैसे आप पहाड़ा याद करते हो ना, दो का दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चौके आठ, तो इस तरह से आपको इसको इसी सीक्वेंस में याद करना है। Sine cos tan cosec sec cot, sorry यहाँ पे सेक होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस तरह से sine cos tan cosec sec cot इस सीक्वेंस में आपको याद करना ही करना है, ठीक है। इसके बाद क्या करना है ध्यान से समझिएगा, ठीक है ना। ये तो हो गया। इसके बाद एक ट्रिक याद रखना है आपको लाल कक्का का, ठीक है, ऊपर लाल लिखिएगा नीचे कक्का लिखिएगा, ठीक है। अब ये सीक्वेंस होता है, क्या सीक्वेंस होता है, जैसे कि हमने साइंस बोला, साइन साइन बोला तो साइन का मतलब होगा लंब बटा कर्ण, ठीक है, बात समझ में आया। कॉस बोलेंगे तो आधार बटा कर्ण, और टेन बोलेंगे तो लंब बटा आधार, ठीक है। तो तीन गो जो होता है ना, ये तीन गो ऊपर से चलेगा नीचे की ओर, बाकी जो तीन गो है ना ये नीचे से चलेगा फिर ऊपर की ओर। जैसे कि कॉसेक, कॉसेक का मतलब होगा कर्ण बटा लंब, यानी कि उल्टा चलेंगे, ठीक है। तीन ऊपर वाला ऊपर से नीचे आएंगे, और जब नीचे जाएंगे तो यहाँ पे उल्टा चलेंगे। बाकी का कोसेक का कर्ण बटा लंब, सेक का कर्ण बटा आधार, कॉट का आधार बटा लंब, ठीक है। तो ये हो गया लाल और कक्का का शॉर्टकट ट्रिक। इतना आप लोगों को समझ में आ गया। नहीं समझ पा रहे हैं तो वीडियो को पीछे करके एक बार फिर से देख लिया कीजिए, ठीक है। चलिए, इतना करने के बाद अब हमें फिगर, हमें तो पता चल गया कि एक फीवर फिगर है आपका समकोण त्रिभुज का, ठीक है। लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि ये लंब है, ये ये आधार हुआ जो हमने यहाँ पे पुटअप कर दिया। ये चूंकि दिया गया था, चूंकि टेन ए बराबर क्या दिया है, चार बटा तीन। ए अगर बोल दिया तो हम ए पर खड़े रहेंगे, याद रखिएगा। बी बोलेगा तो बी पर खड़े हो जाएंगे, सी बोलेगा तो सी पे खड़े हो जाएंगे। आपको कहा गया था ए, तो टेन ए बराबर चार बटा तीन, तो चार बटा तीन जो है आपका ये क्या है आपको पता है, ये चार बटा तीन क्या है। तो टेन ए, टेन थीटा बराबर क्या होता है, देखिए टेन कहाँ है, तीन नंबर पे, साइन कॉस टेन, लंब बटा आधार क्या होता है बाबू, लंब होता है और आधार होता है, तो हमें क्या बोला था, टेन ए, तो ए पे खड़े हो गए। ए का लंब कौन होगा, सामने वाला जो लंब है। आधार क्या होगा, जिस पर वो बैठा रहता है, जमीन, यानी तीन। तो जो जहाँ था वहाँ पे मैंने बैठा दिया, यानी हमें समझ में आ गया चूंकि लंब बराबर कितना आया है चार और आधार बराबर कितना है तीन, इसीलिए कर्ण हमारे पास नहीं है, ये जो कर्ण है बड़ा वाला ये नहीं है, इसको पहले निकाल लो। कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर, ठीक है। तो कर्ण तो हमें निकालना है ना, तो कर्ण निकालना है तो आप कर्ण का स्क्वायर ही लिखना, ठीक है। और लंब का स्क्वायर, लंब कितना है चार, तो यहाँ पे लिखोगे चार का स्क्वायर, आधार कितना है तीन, तो तीन का स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका सोलह, ये हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा आपका, सॉरी अभी नहीं देंगे, अभी इसको हम टोटल करते हैं पच्चीस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको निकालना क्या, ये अभी तक आपने निकाला कर्ण का स्क्वायर, लेकिन हमें इस कर्ण का स्क्वायर नहीं चाहिए, हमें तो कर्ण चाहिए ना। स्क्वायर को हटाएंगे, स्क्वायर हटाएंगे तो ये रूट चढ़ जाएगा, तो रूट पच्चीस का वैल्यू कितना आ जाएगा बताइए, इसको हम लोग लिख सकते हैं ऐसे पाँच गुना पाँच और दो गो पे एक बाहर आ जाता है, तो ये आपका निकल गया पाँच। तो कर्ण कितना निकल कर आ गया, पाँच निकल कर आ गया। यहाँ तक क्लियर है। तो अब हमें तीनों भुजाएं ज्ञात हो चुकी है, अब जो पूछेगा वो आंसर करेंगे, जो पूछेगा वो आंसर करेंगे। अब पूछेगा क्या, आपको तो एक दे ही दिया है, टेन का ए का वैल्यू दे दिया, बाकी आपको क्या निकालना है। साइन से शुरू करते हैं, क्योंकि हमारा जो फॉर्मूला था शॉर्टकट ट्रिक क्या था, लाल कक्का, जिसमें क्या आ रहा था पहले साइन। तो साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे दिखाते हैं आपको, साइन ए बराबर लंब बटा कर्ण, तो यहाँ पे लिख लीजिए लंब बटा कर्ण। देखिए कर्ण अभी आपने निकाला ना पाँच, पाँच कहाँ चला गया नीचे, और लंब आपको कितना था चार, ठीक है, अभी आपने उतारा होगा। चलिए कॉस, कॉस ए का निकालिए, आधार बटा कर्ण, फॉर्मूला पे देख लीजिएगा लाल कक्का वाला ट्रिक पे आधार बटा कर्ण होता है। तो आधार कितना है इसका तीन, कर्ण कितना निकाले हो पाँच, साइन कॉस हो गया, टेन आपको दिया है, ठीक है। अब आपको निकालना है कॉसेक, ठीक है, टेन आपको दिया इसलिए टेन नहीं निकाल रहे हैं। कॉसेक ए बराबर क्या हो जाएगा, आ, तो उल्टा चलेंगे, है ना, कॉसेक में क्या चलेगा उल्टा, कर्ण बटा लंब, उल्टा चलेंगे। तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पे कर्ण बटा लंब, ठीक है, कर्ण बटा लंब, कर्ण कितना निकाले हो पाँच, और लंब कितना है आपका चार, कॉसेक हो गया। चलिए सेक का निकालते हैं, सेक ए, सेक में क्या हो जाएगा कर्ण बटा आधार, कर्ण बटा आधार, कर्ण कितना है बताइए, तो कर्ण है हमारा पाँच और आधार कितना है आपका तीन, सेक हो गया, कॉसेक सेक कॉट। अब हमें क्या निकालना है कॉट ए, कॉट ए का मान क्या है आधार आधार बटा लंब, ठीक है। तो बाबू आधार कितना निकाला है, आधार कितना था हमारा तीन, और लंब कितना है आपका चार, तो तीन बटा चार आपका हो जाएगा सेक, ठीक है। सेक, सेक नहीं, सेक तो हमारा पाँच बटा तीन आ गया, कॉट ए निकालना था ना, कॉट ए निकालनी है तीन बटा चार, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो ना समझ में आया होगा। वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये पार्ट वन है। अगर पार्ट वन का रिस्पांस आप लोगों का अच्छा रहा तो और ज़्यादा वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। और इसी वीडियो में आप लोगों के लिए एक सवाल आपको लोग दे रहे हैं, उस सवाल में आपको जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। टेन, चलिए आपको टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू आपको बताना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप लोग टाइप करके बताओ टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू कितना होता है, ठीक है। चलो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू।